Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number nine, find the square root of this number mean zero point zero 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 five nine zero four nine. तो पहले डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स हैं उनका पेयर बना लेते हैं राइट साइड से। तो ये बना पेयर, ये बन गया और ये बन गया और ये बन गया, ठीक है। यदि पेयर नहीं बन पाता तो जीरो बढ़ा करके पेयर बना लेते हैं, ठीक है। कहने का मेरा मतलब ये है कि मान लीजिए zero point zero zero one ऐसा कुछ दिया रहता मान लीजिए, तो आपको पेयर कैसे बनाते हैं आप? डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स हैं उनका पेयर कैसे बनाएंगे? बन नहीं पाएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से ये ले जाएंगे जीरो वन बनाएंगे तो जीरो छूट जाएगा यहाँ पर। तो क्या करना पड़ेगा इस, इस केस में हमें अपने मन से एक जीरो आगे बढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद से यहाँ पर पेयर बना लेंगे। उसके बाद आप चाहें तो जीरो जीरो का पेयर बढ़ा सकते हैं, जितने जितना मन करे उतना, ठीक है। मतलब वो डिपेंड करेगा कि कितने डेसिमल प्लेस तक आपको वैल्यू निकालनी है। तो खैर हमारा जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो तो परफेक्ट स्क्वायर का है, ये नंबर जो है परफेक्ट स्क्वायर है, तो यहाँ पर आपको कुछ भी वैसा नहीं करना। तो यहाँ पर ऑलरेडी जो है डेसिमल के राइट साइड में पेयर बन चुका है, तो अब हम यहाँ सॉल्व करेंगे। तो देखिए जीरो यहाँ पर पहले से दिया हुआ है, तो जीरो का जीरो का तो जीरो ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर जीरो से जीरो में ले जाएंगे तो जीरो से जीरो में आपका कैंसिल हो जाएगा, जीरो से हो जाएगा और यहाँ मिलेगा जीरो। अब डेसिमल के बाद वाला जीरो जीरो उतारना है तो डेसिमल लगा करके और एक जीरो बढ़ा देंगे यहाँ पर। देखिए अब यहाँ पर जरूरी नहीं कि दोबारा आप सॉल्व करें, जितनी बार जीरो बढ़ा है ना, जैसे जीरो जीरो यहाँ पर है तो एक जीरो बढ़ा दीजिए यहाँ पर, ये जीरो कैंसिल हो गया, क्योंकि और कुछ आएगा नहीं, बस ये जीरो आएगा। जीरो जीरो उतारेंगे फिर जीरो जैसे जीरो से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे वही आएगा मतलब, ठीक है। तो इसलिए दो पेयर जीरो हैं तो जीरो बढ़ा दीजिए बस, यहाँ पर काम खत्म। फिर यहाँ जीरो फाइव उतार दीजिए यहाँ पर, तो जीरो फाइव उतारने का मतलब क्या, फाइव उतारना, तो फाइव में तो चला जाएगा टू से ना, तो यहाँ से टू से ले जाइए। अब तो टू से ले जाएंगे तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू टू जा फोर, वन बचेगा, तो टू यहाँ पर रखना पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट जीरो टू हो गया। अब यहाँ पर वन के बाद है नाइन्टी है, तो नाइन्टी यहाँ पर उतार लेंगे। उसके बाद से नाइन्टी में ले जाने के लिए टू टू ऐड करेंगे मिलेगा फोर, और फोर का डबल पढ़ेंगे देखेंगे वन नाइन्टी कितने में आ रहा है, तो फोर फोर सिक्सटीन होता है, तो फोर से चला जाना चाहिए। Let us check, four four जा सिक्सटीन का six, one carry over and four four जा सिक्सटीन वन सेवनटीन। माइनस करते हैं तो मिलेगा आपको ट्वेंटी, आई थिंक टेन हो जाएगा, टेन सिक्स जगह फोर, यहाँ बचेगा एट, एट में सेवन जगह वन फोर्टीन, फोर्टीन बचेगा, और नाइन्टी के बाद फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन उतार लेंगे यहाँ पर। उसके बाद यहाँ ऐड कर लेते हैं तो मिलेगा आपको फोर एट एंड यहाँ मिलेगा फोर। अब यहाँ पर देखें किससे ले जाएंगे, तो आपको यहाँ पर ले जाना पड़ेगा सेवन से, क्योंकि फोर्टीन सेवन जा कितना होता है, अच्छा थ्री से जाएगा एक्चुअली, क्योंकि फोर फोर थ्री जा क्या होता है ट्वेल्व होता है, तो फोर्टीन जो है थ्री टाइम्स में कैसे आउट होगा, मीन्स थ्री से ले जाएंगे एक्चुअली यहाँ पर, तो थ्री से ले जाएंगे तो मिलेगा आपको थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री एट जा फोर्टीन ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी ओवर and three four twelve and cancel out हो गया एक्चुअली। तो यहाँ पर एक्चुअली क्या हो जाएगा कि पहली बार गया था दो से, यहाँ पर दो हो गया, फिर फोर यहाँ पे हो जाएगा, उसके बाद से हो जाएगा थ्री, मीन्स आपका आंसर होगा zero point zero two four three. This is your square root of this number. Means आप ले सकते हो कि so square root of zero point zero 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 five nine zero four nine is equal to zero point zero two four three. Okay, and this is your answer. Thank you so much for watching. Bye.